कोरोना वायरस के संक्रमण से जहाँ इस वक्त पूरा देश जूझ रहा है तो वायरस को खत्म करने के लिए अभी तक किसी भी तरीके की कोई दवा नहीं बन पाई है। ऐसे में अब मास्क और सैनिटाइजर का उपयोग करने के साथ सोशल डिस्टेंसिंग जैसी नीति को अपनाना है। सरकार ने भी कोरोना संक्रमण से बचाव के लिए लाइफस्टाइल को लेकर दिशा निर्देश जारी किए, तो वहीं कोरोना वायरस के संक्रमण से बचाव के लिए राजधानी Jaipur में एक वाहन चालक राकेश भाटी ने अपनी टैक्सी में एक ऐसा अनूठा इनोवेशन किया जिससे तमाम कार चालक सोशल डिस्टेंसिंग को अपनाते हुए सड़कों पर गाड़ी दौड़ा सकेंगे। इसमें खास बात यह रही कि चौपहिया वाहन चलाते समय गाड़ी में कोरोना संक्रमण एक दूसरे में ना फैले, इसके लिए राकेश भाटी ने अपनी गाड़ी के इंटीरियर को मॉडिफाई किया है, जिससे कि का कार चालक राकेश भाटी ने सरकार के समक्ष भी इसे पेश किया।
वैश्विक महामारी कोरोना के चलते पूरा देश है आज लॉकडाउन है, लॉकडाउन फोर चल रहा है और उसी के चलते यहाँ पर सरकार ने सड़कों पर दौड़ने वाली जो टैक्सियाँ हैं उनके लिए कहीं ना कहीं एक रियायत दी है। अब सड़कों पर तमाम जो लोग हैं जब घरों से बाहर जा रहे हैं तो टैक्सियाँ हायर कर सकेंगे, मगर इसके साथ ही किस तरह सोशल डिस्टेंसिंग की पालना की जाए इन टैक्सियों के अंदर भी और किस तरह सरकार के आदेशों की पालना की जाए ताकि कोरोना का जो कहर है वो उन तक ना पनपे, इसके लिए खास इनोवेशन है वो पहली बार देश के अंदर Rajasthan है Jaipur शहर के अंदर ऐसा इनोवेशन तैयार किया है। एक टैक्सी चालक है उसने ये पूरा इनोवेशन तैयार किया है और आप तस्वीरों में देखेंगे पूरी ये टैक्सी है और इस टैक्सी के अंदर इनोवेशन की अगर अपन बात करें, पहली बार ऐसा इनोवेशन है जिसमें कोरोना को देखते हुए यहाँ पर एक प्रोटेक्शन शीट लगाई गई है इस कार के अंदर और जब भी कोई पैसेंजर इसके अंदर आएगा, यहाँ पर बैठेगा तो आपको जो ये प्रोटेक्शन शीट नज़र आ रही है ये कोई प्लास्टिक नहीं है, ये इतनी खास किस्म की ये प्रोटेक्शन किट है। अगर कोई भी अगर कहीं भी ब्रेक लगाता है ड्राइवर तो कहीं ना कहीं जो पीछे बैठने वाली जो सवारी है वो ब्रेक लगाते ही आगे नहीं जाएगी, यानी एयर बैग का यहाँ पर काम करेगी अगर कोई भी दुर्घटना अगर ऐसी होती है। खास बात सबसे ज़्यादा इसकी यह है कि इसके अंदर जब भी कोई शख्स बैठेगा तो कहीं ना कहीं जो पूरा जो अपन बात करते हैं कोरोना का जो वायरस है उसका संक्रमण है वो नहीं फैलेगा। कारण भी साफ है, यहाँ पर आप देखेंगे कि किस तरीके से जो शख्स बैठा हुआ है और ड्राइवर जो आगे बैठा हुआ है, ट्रांसपेरेंट इतना है कि कुछ एक पर्टिकुलर एक विंडो टाइप का इसमें से एक छेद दिया हुआ है कि सामने से नजर रखी जा सके, मगर यहाँ से इतना साइलेंट प्रूफ है, ये साइलेंट जोन है कि अंदर से पीछे की जो आवाज़ है वो आगे तक नहीं जाएगी और किसी प्रकार का जो एयर है चाहे वो वायरस से जुड़ा हुआ हो या किसी भी प्रकार का ऐसा जो संक्रमण है वो आगे तक नहीं पहुंचेगा, जिससे कहीं ना कहीं जो ड्राइवर है जो गाड़ी चला रहा है वो संक्रमण का शिकार नहीं होगा और कोरोना से बचाया जाएगा। पहली बार देश के अंदर ऐसा इनोवेशन तैयार किया है। खास बात यह है कि इस इनोवेशन को तैयार करने के बाद ये चालक है इन्होंने पहली बार यहाँ पर जिला कलेक्टर को इसके लिए एक लेटर जारी लेटर दिया है और उसमें कहा गया है कि सड़कों पर दौड़ने वाली जो टैक्सियां हैं उनको कहीं ना कहीं परमिट तब दी जाए जब उनके अंदर कोई ऐसा इनोवेशन तैयार किया जाए जिसमें सोशल डिस्टेंसिंग की पालना की जाए। हमारे साथ यहाँ पर खुद टैक्सी चालक हैं यहाँ पर जो जिनकी खुद की एक गाड़ी है और जिनका नाम राकेश भाटी जी है, उनसे बातचीत करेंगे कि किस तरह का इनोवेशन इन्होंने तैयार किया और क्यों किया है।
राकेश जी, कोरोना का कहर चल रहा है लगातार, किस तरह आपने ये इनोवेशन तैयार किया है और मकसद क्या है बेसिकली इसका?
सर सबसे इसका जो मेन मोस्टली मकसद की जो बात करते हैं अपन, तो सर मकसद यही है कि सबसे पहला कि कोरोना से बचाया जा सके और सोशल डिस्टेंस की पालना की जा सके। ये जो हमने एक सीट यूज़ की, एक बहुत अच्छी क्वालिटी की सीट है। इससे पीछे बैठने वाले किसी पैसेंजर को नुकसान नहीं होगा, इससे सफोकेशन भी इस तरह का नहीं होगा। इसमें जो वायर्स आप देख रहे हैं ये एल्युमिनियम के वायर्स हैं और जो ये है ये ना केवल कि रबड़ का है, इसमें ये ना तो कोई हीट पैदा करता है, ना ही मतलब इस तरह की कोई नुकसानदायक चीज़ है इसमें। दूसरी चीज़ ये है कि जो व्यक्ति पीछे बैठेगा, हम लोग ड्राइवर हैं, हम लोग बार बार दूसरे एक दूसरे को लेके जाएंगे, हम किसी एक ही व्यक्ति को हमेशा नहीं लेके घूम सकते, इसलिए हमें और पैसेंजर में एक सोशल डिस्टेंस चाहिए था, उसके लिए हमने ये तैयार किया है। जब भी कोई कस्टमर हमारी गाड़ी में बैठता है उससे पहले हम उसको सैनिटाइजर करके लेके जाएंगे उन कस्टमर के लिए, लेकिन जब कस्टमर से हम आएंगे ड्रॉप करने के बाद, तो दूसरा कोई भी काम करने से पहले, अपने घर जाने से पहले हम पहले गाड़ी को सैनिटाइजर कराएंगे। और जैसे कहीं भी ऐसा होता है कि सर मैं आज अगर कहीं गाड़ी लेके जा रहा हूँ और मुझे कल शाम तक वापस आना पड़ेगा, तो आगे का जो एरिया है मेरा, ये इसमें पैसेंजर का मैं बिल्कुल कोई इंटरफेयर पसंद नहीं करूँगा, ना ही कोई वो रहेगा इसमें। इसमें मेरी जैसे ड्रेस हुई, मेरे खाने पीने के सामान हुआ, पानी का कैंपर हुआ, ये मेरे पास इतनी जगह अगर कार में रहेगी तो मैं अपना सामान इसमें रख पाऊंगा।
और कहीं ना कहीं जो पहल है, इस पहल को भी सराहा जाएगा। बहुत अच्छी पहल इन्होंने शुरू की है यहाँ पर राकेश भाटी ने। तो उम्मीद कर रहे हैं कि अगर आ, कहीं ना कहीं सरकार इसको परमिट देती है तो उसके बाद तमाम जो परिवहन विभाग है एक सबके लिए आदेश जारी करेगा और उसके बाद तमाम जो टैक्सी चालक हैं उस तरह के इनोवेशन को अपनाते हुए सड़कों पर अपने वाहनों को दौड़ाते हुए नजर आएंगे। कैमरा पर्सन यश माथुर के साथ Yadvinder Sharma, A1TV news Jaipur.